खुशामदीन नाजरीन SMH न्यूज में आप सब कई स्ट्यकबाल है एसीबी ने जहीराबाद मुनस्पल कमिशनर समेत दो आमला को दो लाक रुपे रिश्वत लेते हुए किरफतार कर लिया एंटी करप्शन भी ओरो एसीबी ने चार्शंबे के रोज जहीराबाद मुनस्पल कमिशनर सुभाश राव देशमुक मैनेजर मनोहर और एटेंडर राकेश को इस वक्त पकड़ लिया जब वो मुबिना तौर पर एक मुहमद निसार उद्दीन से दो लाक रुपे की रिश्वत ले रहे थे निसार उद्दीन ने मुनस्पल्टी हुदूद में एक नया मकान खरीदा था जब इसने मुनस्पल रिकॉर्ड में अपना नाम बतौरे मालिक जाहर करने के लिए जायदात की तबदीली के लिए मुनस्पल एहकाम से रुजू किया तो मुनस्पल आफिसरान ने मुबिना तौर पर दो लाक रुपे की रिश्वत तल्प की निसार उद्दीन ने एसीबी एहकाम से राप्ता किया जन्होंने चारशंबे की शाम ज़हिराबाद मुनस्पल आफिस में तीनों को पकड़ लिया तीनों को हैदरबाद में S.P.E. और एसीबी मुखदमात के एडिशनल स्पेशल जच के सामने पेश किया गया मज़ी तफशीर चारी है आएए देखते हैं इसके मज़ी तफसिलात हमारी एक खास रिपोर्ट में और एहम और खास खबर के लिए हमारे न्यूस चैनल S.M.H. न्यूस को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें फेस्पुप पर लाइकर, इंस्ट्रग्राम और ट्वीटर पर फॉलो करें घृतला ओवनरे वरहेतowych। में पर अचानल S.M.H. जडिए प्र अब अवादी नियन लीगल का उनना है अधा ना की प्रोसेस एक लाउने चेहने अधा निया अधानी चेहने प्रशेश अधा दाद आप मुरल्लक्ष्षा लगा डू प्रोच चेहिछा हुआ तरह इकरों ना मैनेजरगार रू चेह लुट अधा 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 अधिते अ अधा अधा निया निया इन्टी एमसाय तो अफिशल पर इन्टा प्रोसह्स तरह था नियुदा प्रोसेस तरह था जूरिंग दी कॉर्स आप इन्वेस्टिकेशन एकला माँक फैक्क्स हवें ने इमाक वोस्थ हो दान प्रकारा मुनेश्य रेक्शन तीज़कोरण जरूदू लिपूर ये शायद गांधी मेंवरेल के अटाइश में एक मेरा घर है तो वो घर का जो है ना 281.2 स्कौर यार्ड में है गरांट फॉस्ट है तो घर खरीदने के बाद मैंने क्या किया जब मैं मुझे इतला मिली मुंसिपाल्टी से अचानक फोन आगा कि आपके डॉक्मेंट्स में एरर है फोरी लाग कि क्या है डॉक्मेंट्स जमा करो वज़कि मुझे फोन आया मैनेज मैंनेजर के थ्रो तो फिर मैं क्या किया जब मैंनेजर के पास बैठावा था यूसफ भी बहुत अच्छा पंक्च्छल काम करते हैं सोचल मीडिया में और मीडिया के थ्रो भी और आइसे हीमन राइट्स में तो फिर मैंने जब मैं पॉन करने के बाद आया आने के बाद क्य ये लीजिए तो उन्हों ने कहा मुझे कि आप तमाम डॉक्मंट्से घर के लाके जमा कर दो तो फिर मैंने किया कि एक विट अप्लिकेशन पुरे एकस्कियुकूफिशन के साथ पूरे डॉक्मंट्स जमा किया मैं जमा करने के बाद क्या हुआ फिर प्र मेरी लगातार बात ह रही दो तीन बार अप्लिकेशन दिया मैं आठ छे दो हजार बाइस को दिया था मैं तो अभी तक मेरे खाल से पांच-छे मैने का वक्त गुजर गाए इसमें तो इसके दारीमान में में कमिशनर से मैनेंजर से रोज़ना इतना इतना था था कि मुल्सिपालिटिके में समझतो चपरासे से लेकर बड़ा हायर अफिसर तक सब मुझे जानते हैं तो इसके बाद यह हुआ कि मुझे मैं मतलब मुझे एक ब्राइप पूछा गया एक लाका तो मैं उसके लिए राजी होगा तो इसके बाद यह हुआ कि मैं यूँ हिंट मैं देखता हूं कि अगले वाला और मुटेशन अपने नाम पर कर लेता है फिर ओर अरजी होँ पर एसार ओ आफिस के पास देता है तो फिर मैं वहाँ पर जाने के बार किया एक हजारो लबowa की चानन भर कarchy मैं किया कि प्रोटेस्ट पेटिशन द्याँ पे फिर एक का पी क्या किया मैं ऐसाई के पास इación पर जै जहे रावाज में तो उनूने ये कहा कि हम इसके बारे में कहा है ताएखिख करें पहले क्या है मुंसीPALITIC assessment मोटेशन दुरस और किया यह तो फिर इसके बारे में ये किया कि इसके बारे में क्या रेंगे सर फिर मशुरा किया मेरे को यहां तक कि मुझे घर के मामले में यह हुआ कि जो टेनेंस है वो लोग मल्टिपल फिर से क्या है उसको नाइसाफी हो या इस्तेसाल हो या कोई भी किसी खिसम से जाधती हो बिल्कुसर मैं अब जब भी मैं एक पहली बार में मुझे इत्फाख अलागे जहराबाद के गयूर मुसल्मानों की खास बात है और यहां के क्या है हिंदो मुस्लिम भाइचारगी है तो यह जो कल्चर है यह किस वज़े से है कि लोग यहां पर स्टेकल करते हैं हलाल रोजी खाते हैं और महनत मजदूरी से अपनी कफालत करते हैं चोटे- हो मैं हरगे नाम देना चाहरा लेकिन ऐसी सूरत में जाब यह मुझा पहुंचे हैं वहां पर पहुंचने के बाद हम कोई अर्जी देते हैं जेन्यून हम होते हैं लेकिन बहुत सारी लोग क्या करते हैं उसको मलिटिपल उसको क्या क्रियेट करके